मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं झाड़ू से संबंधित 10 महत्वपूर्ण बातें, क्योंकि झाड़ू जो होता है उसका वास्तुशास्त्र में बहुत ही ज़्यादा अहम रोल है और साथ ही साथ माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है इसे। माँ लक्ष्मी को सफाई बहुत ज़्यादा प्रिय है और सफाई झाड़ू से ही होती है। तो धन से संबंधित, धन के आवागमन से संबंधित जो बातें होती है वो झाड़ू पे बहुत ज़्यादा निर्भर करती है। घर में सुख शांति कलह ना हो, इसके लिए भी झाड़ू का बहुत अहम रोल है। तो इस वीडियो के माध्यम से झाड़ू से संबंधित हम आपको 10 ऐसे बातें बताने वाले हैं जो आपको शायद पता नहीं होगा, और चूँकि झाड़ू हर घर में ही उपयोग होता है तो ऐसे में हम सभी को ये 10 बातें जानना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। खुद भी जानें, समझें और अपने बच्चों को भी ये समझाएं ताकि वो भी आगे चल के इस तरह की गलतियां ना करें, क्योंकि हम जो जानते हैं वो अपने बच्चों को सभी संस्कार देना चाहते हैं। इसी तरह से हमारी परंपराएं चली आती है। मुझे भी किसी ने दिया था, आपको भी किसी ने दिया होगा, इसी प्रकार से परंपरा चलते आती है। तो आप भी सीखिए, जानिए और अपने बच्चों को, परिवारजनों को भी बताइए ताकि झाड़ू से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या आपके घर में उत्पन्न ना हो, क्योंकि वास्तुशास्त्र में बहुत ही ज़्यादा अहम रोल है। माँ लक्ष्मी के आगमन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा जरूरी है झाड़ू का सही से रख रखाव। तो आइए जानते हैं उन 10 के 10 बातों को। सबसे पहले ध्यान रखें, टूटी हुई झाड़ू का इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। अक्सर लोगों के यहाँ मैंने भी देखा है, झाड़ू उपयोग करते हैं, झाड़ू पुराना हो गया, उसकी जो रस्सी होती, डोरी होती जिससे बंधी होती झाड़ू, वो कई बार टूट जाती है, सड़ जाती है, जिस कारण से भी टूट जाए। फिर से क्या करते हैं, उसको फिर से अरेंज करते हैं, ठोकते हैं इस तरह से और उसको फिर से बांधते हैं, फिर से उपयोग करते हैं। ऐसा करना वर्जित है, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए, इससे वास्तु दोष लगता है। अगर आपके यहाँ पे टूट जाए रस्सी, झाड़ू की रस्सी, तो आपको क्या करना चाहिए, ऐसे झाड़ू को फेंक देना चाहिए। हर दिन नहीं फेंकना है। कब फेंकना है आगे मैं आपको पॉइंट में बताऊंगा। तो कुल मिला के ये बात है कि झाड़ू टूट जाए तो उसका उपयोग नहीं करना है। अगर पूरा ही टूट जाए तो थोड़े थोड़े तिलियां तो टूटते ही रहती है झाड़ू की, लेकिन होता जब रस्सी ही टूट जाए तो झाड़ू का उपयोग नहीं करना है, आपको इससे बचना है। दूसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है वो ये ध्यान रखनी है कि अपने घर के मुख्य द्वार के पास कभी भी झाड़ू ना रखें। झाड़ू घर में किसी भी ऐसे स्थान पर ना रखें कि कोई आपके घर में आए और आते ही उसके सामने ही झाड़ू नजर आ जाए। ऐसे जगह पर झाड़ू नहीं रखना चाहिए। जिस प्रकार से धन अपना लोग छुपा के रखते हैं, ठीक उसी प्रकार से झाड़ू भी लोग छुपा के रखते हैं, छुपा के रखना चाहिए इसे। सबसे अच्छी जगह है दरवाजे के पीछे, रूम अंदर जो रूम होते हैं उनके जो दरवाजे होते हैं, कमरे के दरवाजे के पीछे आप झाड़ू को रख सकते हैं ताकि जैसे गेट खुले वो बिल्कुल झाड़ू दिखे ही ना, दरवाजे के पीछे आ जाए। ऐसे किसी जगह में रखें जहाँ से किसी को दिखे ना। और मुख्य द्वार के पास, घर के मुख्य द्वार के पास तो बिल्कुल भी नहीं रखना है आपको। पूजा घर के आसपास भी झाड़ू नहीं रखना है आपको। इससे कारोबार संपत्ति से जुड़े हुए मामले में बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। तो झाड़ू को ऐसी जगह में रखें कि आते जाते साधारणतः आपकी नज़र उस पर ना पड़े। तीसरा मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, झाड़ू को कभी भी खड़ा करके ना रखें। इससे भी वास्तु दोष लगता है, घर में कलह की स्थिति उत्पन्न होती है। शास्त्रों में से मान्यता है, जो भी झाड़ू को खड़ा करके रखता है उसके दुश्मन खड़े होते हैं। तो ऐसे में झाड़ू को कभी भी खड़ा करके ना रखें। इससे घर में भी लड़ाई होती है और बाहर भी आपकी लड़ाई झगड़े होते हैं। तो ऐसे में झाड़ू को हमेशा ज़मीन पे लिटा के ही रखना चाहिए, इससे बचना चाहिए। जो कोई व्यक्ति एक बार लड़ाई झगड़े में उलझता है, लक्ष्मी की बर्बादी वहीं से शुरू हो जाती है। तो ऐसे में आपको ऐसा करने से बिल्कुल बचना चाहिए। झाड़ू को कभी भी खड़ा करके ना रखें, इसे लेटा के ही रखें। चौथा जो महत्वपूर्ण बात है वो आपको बताना चाहूँगा मैं, शाम और रात के समय में झाड़ू बिल्कुल भी ना लगाएं। सफाई करना अच्छी बात है, सफाई जहाँ रहती है वहाँ पे माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। दिन में आपको जितनी मर्जी सफाई करनी है करिए। सुबह में सबसे पहले उठ के सफाई करिए, सबसे अच्छा समय सफाई करने का, क्योंकि पूरे दिन आप भी फ्रेश महसूस करेंगे, पॉजिटिव एनर्जी आपके घर में आएगी और आपको नए नए विचार आएंगे, कमाने के आइडिया आएंगे, लक्ष्मी की प्राप्ति के नए नए विचार आएंगे। लेकिन शाम के समय में झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। शाम के समय में कब? सूर्यास्त के बाद। सूर्यास्त से पहले सफाई आप कर सकते हैं, सूर्यास्त के बाद झाड़ू ना लगाएं और रात्रि के समय झाड़ू ना लगाएं। अगर किसी कारणवश रात्रि में झाड़ू लगाना पड़ जाए, होता है कई बार कांच का कुछ टूट गया, कुछ गिलास टूट गया, कुछ शीशे का टूट गया, तो झाड़ू लगाना आवश्यक है। नहीं लगाएंगे तो किसी को नुकसान उससे हो सकता है। तो आपको क्या करना चाहिए, कांच वगैरह जो भी ऐसा सामान टूटा फूटा है उसको कहीं घर में ही इकट्ठा करके रख दें झाड़ू लगा के। उसका कचरा जो है, कूड़ा जो है, कूड़ेदान में ना डालें रात्रि में, और बाहर तो बिल्कुल भी ना फेंकें घर से। तो कहीं इकट्ठा करके रख दें, अगले दिन सुबह में फिर उसको जहाँ भी फेंकते हैं अच्छे से फेंक दें। रात्रि के समय, शाम के समय झाड़ू नहीं लगाना चाहिए सूर्यास्त के बाद, इस बात का ध्यान आपको जरूर रखना चाहिए। लेकिन सूर्योदय से पहले पहले ब्रह्म बेला में आप लगा सकते हैं झाड़ू और उस समय सफाई कर सकते हैं। पांचवा महत्वपूर्ण बात है, झाड़ू को कभी भी पैर ना लगाएं। बहुत सारे लोग जाने अनजाने में झाड़ू पर पैर रख देते हैं। बच्चों को तो पता ही नहीं होता, वो तो खेलते धूपते कभी भी झाड़ू पर पैर रख देते हैं। झाड़ू पर पैर रखने से माँ लक्ष्मी का अपमान होता है, तो ऐसे में झाड़ू पर पैर ना लगावें। अगर झाड़ू पे पैर लग जाए तो उसे प्रणाम करना आवश्यक है। झाड़ू हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है। आपको मैंने बताया था एक वीडियो में दिवाली में कैसे झाड़ू की पूजा कर की जाती है नए घर की प्राप्ति के लिए। तो झाड़ू का बहुत ज़्यादा महत्व है, इसे पैर ना लगावें।
साथ ही साथ दो झाड़ू कभी भी इकट्ठा करके एक साथ ना रखें। होता है, कई लोगों को मैंने भी देखा है कि झाड़ू है, दो झाड़ू को एक साथ ही रख दिए, एक ही जगह पर रख दिए। ऐसा करने से घर में कलह होती है, खास करके घर में पति पत्नी के बीच में बनती नहीं है। तो दो झाड़ू को एक साथ कभी नहीं रखना चाहिए, आपको इस बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए। दोनों को अलग अलग जगह रखें, घर में बहुत सारा जगह होता है, दो झाड़ू एक साथ ना रखें। अगर आप किराए के मकान में रहते हैं या गृह प्रवेश कर रहे हैं, नए घर में जा रहे हैं, तो आपको अपने पुराने झाड़ू को लेकर ही नए घर में जाना चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं, पुराने घर में ही पुराना झाड़ू छोड़ दिए और नए घर में सब कुछ नया रखना है, ऐसा सोचते हुए ले जाते हैं। नहीं, आपको पुरानी झाड़ू तो निश्चित तौर पे ले ही जानी है। ऐसा करेंगे अगर आप नया झाड़ू नए घर में रखेंगे अच्छी बात है, लेकिन पुराने झाड़ू को अगर नहीं ले जाएंगे तो लक्ष्मी का नुकसान आपको संभव है। यहाँ भी आपको आठवां और महत्वपूर्ण बात है, गुरुवार और मंगलवार के दिन झाड़ू घर में नहीं लाना चाहिए, घर झाड़ू नहीं खरीदना चाहिए गुरुवार के दिन और मंगलवार के दिन, और ना ही झाड़ू उस दिन फेंकना चाहिए, ना ही लाना है और ना ही फेंकना है गुरुवार मंगलवार के दिन। इस बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए। नौवां और महत्वपूर्ण बात है, शनिवार के दिन झाड़ू आपको खरीदना चाहिए और पुराने झाड़ू को फेंकना भी चाहिए, क्योंकि नई झाड़ू लाएंगे तो पुराना झाड़ू तो फेंकेंगे भी, कहीं ना कहीं तो उसको रखेंगे। तो शनिवार का दिन सबसे उपयुक्त होता है झाड़ू खरीदने के लिए भी और उसे फेंकने के लिए भी। दसवां और महत्वपूर्ण बात है, गांव में ये अक्सर होता है, लोग कुछ लोग जाने अनजाने में झाड़ू को जला देते हैं। पुरानी झाड़ू है, खराब हो गई, उसकी तिलियां हैं, तो कुछ लोग आग सेकने के लिए या किसी भी कारण से झाड़ू को जला देते हैं। कहीं कूड़ा कहाँ फेंकना है तो झाड़ू की तिलियां सारी इकट्ठा कर ली और आग लगा दी वहाँ पे। झाड़ू की तिलियों को कभी भी आग ना लगाएं, इससे झाड़ू को जलावें नहीं। झाड़ू जलावें जलाना हमारे शास्त्रों में वर्जित है, तो इस बात का भी ध्यान आपको रखना चाहिए। तो कुल यहाँ पे मैंने आपको झाड़ू से संबंधित दस बातें बताई। ये बातें आपको ध्यान रखनी चाहिए जीवन भर, और अपने बच्चों को भी, अपने परिवारजनों को भी इसके लिए प्रेरित करना चाहिए, इसके बताना चाहिए, ताकि लक्ष्मी से संबंधित किसी प्रकार का नुकसान आपको झाड़ू के कारण ना करना पड़े। तो मित्रों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो जानकारी अच्छी लगे तो लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।